दोस्तो सिधार शुकला की मौत से पूरा बॉलिवुडी नहीं बलकि टीवी जगत में भी मातम जाया हुआ है और वहीं उनकी पुरानी दोस्त अविका कौर का भी उनकी मौत के उपर रियाक्शन आ चुका है दोस्तो अविका कौर और सिधार शुकला एक साथ बाली का वदू में काम कर चुके हैं माना जाता है कि दोनों बहुत ही नस्दीक थे वहीं सिधार शुकला की मौत पर अविका कौर बहुत ज़ादा दुखी है और उनका रो रो कर बुरा हाल है अभिका कॉर ने उनकी मौत पर कहा मैं बहुत बड़े शौक में हूँ और मैं बता नहीं सकती कि मैं कितनी दुखी हूँ मेरे पाश शब नहीं है बया करने के लिए मेरे लिए बहुत ही अन्बिलिवेबल है हाला कि मुझे उनसे मिले काफी टाइम हो चुका था पर मैं उनसे हमेशा कंटाक में रहती थी सिधार शुकला एक बहुत ही अच्छे दिल के इंसान थे मुझे उनकी हमेशा याद आएगी मैं इच्वर से प्रात्ना करती हूँ कि उनकी आत्मा को शांती मिले भगवान उनके घरवालों को इस दुख की घड़ी में साथ दे दोस्तों आपको बताते चले कि सिधार शुकला की डेथ हाथ अटेक के कारण हुई है सिधार शुकला काफी दिनों से बिमार चल रहे थे कहा जा रहा है कि उन्होंने रात को दवाई खाई और वे सुभा उठे ही नहीं जिसके कारण उन्हें हॉस्पिटलाइज करवाना पड़ा पर हॉस्पिटल में उनको डेड घुशत कर दिया गया दोस्तों सिधार शुकला के बारे में आपकी क्या राय है नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दे और साथ ही हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले